सब्सक्राइब करें civil engineer works को और घंटी का बटन दबाएं ताकि मेरी सारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंच सके।
Hello friends, welcome back to yet another video in which I will tell you about what will be the shape of bending moment and shear force in different loading condition. ठीक है, हम अगर अगर हमारे पास डिफरेंट लोड्स होते हैं तो उसमें हमारा shear force क्या होता है, bending moment क्या होता है, तो वो कैसे पता चलेगा, वो इस वीडियो के मैं आपको बताऊंगा कि वो कि हम कैसे पता चल करवा सकते हैं कि कौन से लोड पे हमारी bending moment का शेप कैसी होगी, shear force की शेप कैसी होगी। ठीक है, तो before I start this video तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, hit that bell notification button, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब भी करें। वीडियो पूरा देखें ताकि आपको ये पूरा समझ आए। ठीक है, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम। हमारे पास नो लोड है, नो लोड से पहले मैं आपको point load के बारे में बताता हूँ। ठीक है, point load वो होता है जहाँ पे हमारा कोई भी beam है, मान लो उसमें एक point load लग रहा है। ठीक है, तो point load में क्या होगा, हमारी जो ये कह रहा है कि point load में जो हमारी shear force diagram होगी वो कांस्टेंट होगी। ठीक है, उसकी शेप क्या होगी, what will be the shape of shear force, that will be constant, and in bending moment it is linear और ट्रायंगुलर। ठीक है, तो अब चेक कर लेते हैं कि ये ऐसा है कि नहीं है। तो मान लो कि ये हमारी एसएसबी है, यानी simply supported beam in which a point load is acting at the centre. So shear force जो कह रहा है वो कह रहा है कांस्टेंट, तो it is constant, ये वाली जो शेप होती है उसको कांस्टेंट कहते हैं या फिर रेक्टेंगल। ठीक है, तो ये कांस्टेंट शेप बनेगी इसकी क्योंकि हमारा point load लग रहा है। और bending moment क्या कहता है उसने, लीनियर, लीनियर या फिर ट्रायंगुलर, तो ये उसकी शेप होगी। अब अगर इस, अगर ये वाला जहाँ पे अगर मिडल पे लग रहा था, अगर ये वहाँ पे अगर मान लो कि अनसेंट्रिक लोडिंग है, यानी मतलब सेंटर पे लोड नहीं लग रहा है, point load नहीं लग रहा है, तो वहाँ पे भी डायग्राम सेम ही बन रहा है। बस यहाँ पे बी ग्रेटर देन ए था तो उसके हिसाब से ये शेप इसकी चेंज होगी, बट जो जो असली शेप थी वो इसकी कांस्टेंट यानी रेक्टेंगुलर ही रही, और यहाँ पे जो बना था वो लीनियर और ट्रायंगल बन गई। तो हमारे हमेशा जब भी point load लगेगा तो हमारी जो बेंडिंग, bending moment वो होगी, वो होगी हमारी लीनियर या फिर ट्रायंगुलर, और shear force रहेगी कांस्टेंट या फिर रेक्टेंगल। ठीक है, तो यही चीज़ थी हमारी यहाँ पे। जब भी हमारी point load लगेगा तो हमारी shear force क्या होगी, कांस्टेंट। कांस्टेंट मतलब ये वाली, ठीक है, और bending moment क्या होगी, लीनियर मतलब ट्रायंगुलर ऐसे वाली। ओके, नाउ हमारा नेक्स्ट है UDL. UDL के केस में ये बोल रहा है कि जो shear force diagram होगा वो हमारा लीनियर होगा। ठीक है, shear force जो होगा हमारा लीनियर होगा, और जो हमारा bending moment होगा पैराबोलिक होगा। ठीक है, अब मैं इसके लिए एक पीछे वीडियो बना चुका हूँ जहाँ पे हमने bending moment, shear force और डिफ्लेक्शन और स्लोप चेक किया था, उसके लिए आप वीडियो चेक कर सकते हैं, तो उसी वीडियो में लेके आया हूँ ये। तो अब ये कह रहा है UDL लगा है, अब यहाँ पे UDL है तो उसने क्या कहा था, हमारा shear force क्या होगा, हमारा shear force क्या होगा, लीनियर होगा। यहाँ पे हमारा लीनियर था तो यहाँ पे इस, इस केस में क्या रहा है, shear force लीनियर या फिर ट्रायंगुलर होगा, ठीक है, और bending moment क्या होगा, पैराबोलिक, ठीक है। तो हमारा क्या हो गया, जब भी हमारा कभी, कभी भी udl लगेगा, whenever there is a udl in a beam, then जो shear force, shear force diagram will be always a linear और ट्रायंगुलर शेप, ठीक है, whereas for bending moment it is parabolic, ठीक है। और यहाँ पे हमारा bending moment क्या थी, W L square by eight. तो यही चीज़ है इधर भी, shear force क्या होगा हमारा, लीनियर होगा, यानी shear force diagram कैसे बना हमारा इसमें, वो ऐसे बना बेशक, ठीक है, ये ऐसे था, ऐसे करके बनाइए shear force diagram, तो ये लीनियर या फिर ट्रायंगुलर हो गया। अब पैराबोलिक में हमारा पैराबोलिक ये आया था सिंपली सपोर्टेड के लिए, ये आया W L square by eight. तो इसका मतलब जब bending moment diagram बनेगा udl के केस में वो पैराबोलिक होगा हमेशा, और shear force क्या होगा, वो लीनियर होगा। नेक्स्ट इज uvl, ठीक है, uvl मतलब यूनिफॉर्म वेरिड लोड। जो अगर U-, udl हमारा ऐसे होता है, ठीक है, तो uvl हमारा कैसे हो सकता है, या तो ऐसे हो सकता है, ठीक है, वहां पे मतलब लोड सेम नहीं रहता, या फिर ऐसे हो सकता है ये, ठीक है, यहाँ पे इंटेंसिटी लोड की ज्यादा है, यहाँ पे लेस है, so intensity at A will be more and B is less. So this could be a, uh, this could be the condition for uniform varied load. Okay, so in this case ये कहता है कि हमारा जो shear force diagram होगा वो parabola होगा। जो shear force diagram जो होगा हमारा uvl का वो पैराबोलिक होता है, और जो bending moment diagram होता है वो क्यूबिक parabola होता है। अब फर्क क्या है parabola और क्यूबिक parabola में? पैराबोलिक हमारा सेकंड डिग्री वाला होता है और क्यूबिक parabola हमारा थर्ड डिग्री वाला होता है, ये वाला ऐसे करके। अगर ये ऐसा बन रहा है तो ये थ्री, अ, क्यूबिक parabola कहते हैं, ठीक है, और ये अगर ऐसा बन रहा है तो हम उसको parabola बोलते हैं। ओके, सो हमारे uvl के केस में हमेशा shear force क्या होता है, parabola. And in case of bending moment जो हमारी शेप होती है bending moment वो क्या होती है, क्यूबिक parabola. सो नाउ अगर ये तो हमारे केस हो गए udl, point load और uvl के, जो हमारा फर्स्ट केस बच गया था नॉन, अगर मान लो कोई लोड ही नहीं लग रहा है, कोई beam है, for example there is a beam, ठीक है, कोई beam है, मान लो cantilever beam ही रख लो या फिर कोई, कोई भी beam रख लो, वहां पे लोड नहीं लग रहा, उसकी जगह वहां पे मूवमेंट लग रही है, ठीक है, तो वहां पे बीच में लोड कोई नहीं लगा, सिर्फ मूवमेंट लग रही है, तो उस केस में हमारा shear force diagram क्या होगा और bending moment क्या होगा, तो उस केस में हमारा shear force diagram होगा जीरो, जीरो मतलब स्ट्रेट लाइन, ठीक है, ये वाली शेप जो होगी या फिर जीरो या फिर straight line, okay, straight line. और bending moment क्या होगी, कांस्टेंट या फिर रेक्टेंगल, रेक्टेंगल भी कहते हैं कांस्टेंट को।
ठीक है, अब ये हो गया रेक्टेंगल। अब चेक करते हैं हम, जैसे कि मान लो ये वाला केस है, ठीक है, यहाँ पे कोई लोड नहीं लग रहा है, सिर्फ bending moment लग रही है। So in that case the bending moment is equal to M, और हमारा जो, जो हमारी shear force थी, देखो जो हमारी shear force थी ये वाली, वो हमारी क्या आई जीरो या फिर स्ट्रेट लाइन, और bending moment क्या हो गया, वो कांस्टेंट हो गया, यानी रेक्टेंगल हो गया। ठीक है, तो ये हमारी केस था जहाँ पे कोई लोडिंग कंडीशन नहीं लग रही है, जहाँ पे सिर्फ bending moment, अ, सिर्फ मोमेंट लग रही है। ठीक है, तो उस केस में हमारी shear force क्या होगी, जीरो, और bending moment क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। अब देखो हमने ये सब कर लिया। अब सबसे अच्छा तरीका इसको याद करने का, सबसे अच्छा तरीका क्या याद है, मैंने इसको रब कर दिया। ठीक है, तो अब मान लो सबसे पहले हम याद रखते हैं नो लोड। नो लोड में क्या था, जीरो, स्ट्रेट लाइन जो थी हमारी ये वाली, ठीक है, जीरो, bending moment कांस्टेंट, ठीक है, zero, constant, constant, linear, linear, parabola, parabola, cubic parabola. तो ऐसे आपको याद रखता है। अगर नो लोड होगा जीरो, bending moment क्या होगी, कांस्टेंट, shear force क्या होगा, कांस्टेंट, मतलब ये यहाँ पे आएगा, फिर ये यहाँ पे आएगा और ये यहाँ पे आएगा, ऐसे याद कर सकते हो। Zero, constant, constant, linear, linear, parabola, parabola, cubic parabola. तो इस तरह से आप याद कर सकते हो। ठीक है, सो ये बहुत ही अच्छी एक तरीका याद करने का, shear force diagram की शेप कैसी होगी, पैराबोलिक की, अ, मतलब bending moment शेप क्या होगी, तो इस टेबल से आप याद कर सकते हो। ठीक है, ये छोटी सी ट्रिक है जो आपको याद कर सकते हो। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Don't forget to subscribe, hit that bell notification button. Thank you.